तो बड़ी कबर इस वक्त पीम मोदी ने पदभार ग्रहन कर लिया है जियां ये बड़ी कबर पीमों में उनकी मौजूदकी काफी वक्त से बताई जा रही थी और अब जो बड़ी जानकारी आ रही है पदभार उन्होंने ग्रहन कर लिया है तो तीसरी बार पीम मोदी ने कार कि अवाले जिनों में सटकार का फोकर इस तरफ रहेगा और पीम ने भी एक बयान जारी करके ट्वीक करके भी का कि अविताब जी अब चुकी अब यही से इस तीसरे टर्म की लिए आगे का विजन उसके लिए जिस रोड मैप की चर्चा उन्होंने पहले से सोच रखी थी कि क्या कुछ करना है सो दिनों का एजिन्डा क्या है उस एजिन्डे को कैसे कम्प्लीट करना है उसके बाद पांस साल का रोड मैप क्या होगा इन तमाम जो पर चर्चा उनकी तरफ से बार बार की जाती रही है और यह जो तस्वीरा इस वक्त आपके ट्रीवी स्क्रीन पर 2014 में जब पहली बार मोधी 1.0 जब भार गरहंट करते हुए वह नसर आए 2019 यह दूसरा उनका टेन्योर दूसरा कारेकाल 2.0 के जरिया और उनकी तरफ से नमन किया गया और पदबार गरहंट करते नसर आए तीसरी बार दोहजार चौबीस में इस बार एक बार फिर से पदबार गरहंट करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी और हमारे साथ दिली समवादाता अमितेश इस वक्त जोड़ चुक है अमितेश ये चंड भी अपने आप एहतिया से खुजाता है तीसरी बार पदबार गरहंट करते हुए अब उनका एक्षिन मोड जो है वो साफत तोर पर नजर आना शुरू हो जाएगा यहाँ बिल्कुल तीसरी बार लगातार परदानमंत्री नरेंद्र मोधी ने करेभार संभाला है और अभी इससे पोड़ी दिर पहले ही उन्होंने परदानमंत्री करयाले जाकर अपना अपद संभाल लिया है तो कैबिनेट का जो सल गठन हुआ, मोधी मंदल का सल शपत गरान हुआ, जिसमें परदान मंतरी नरेंदर मोधी को लेकर 72 मंतरियों है शपत गरान किया, और उनके लवाद 30 कैबिनेट मंतरी से उसमें, तो निश्चित रूप से आज कैबिनेट की बैठा की होनी है शाम में, उसके पहले परदान मंतरी नरेंदर मोधी ने सुबह जाकर की अपना कारेभार संभाल लिया है, और एक बार फिर से जैसे परंपरा के मुताबिक हमेशा होता है, नरेंदर मोधी कभी रुपते नहीं है, अपने काम में लगे रहते हैं, तो परदान मंतरी फत की शपत लेने दाक्षत किया जा रहा है, यानि कि जो हमेशा से उनकी priority list में हमेशा से किसान, गरीब, युवा, महिलाएं जो रही हैं, उनकी शुरुवात एक बार फिर से उसी की तस्वीर नजर आती है, जहां बिलकुल उनके अगर लिस्ट में लेखें, priority list में तो किसान, महिला, युवा गरीब हमेशा से रहते हैं सबसे पहले, और आज तीसरी बार जब उन्होंने शपत ग्राण किया, उसके बाद अगले दिन जब कारेभार समाला, तो सबसे पहला जो फैसला रहा, वो किसान समान निरी जो है, उसकी रासी को जारी करने का फैसला किया गया है, तो निश्चित पहला कदम है और पहला कदम है तीसरे बार के कारेकाल में, तो यह दिखाता है किस तरह से नरेंद्रमोदी के प्रासमित्ता में किसान सबसे उपर है, और यही एक संदेश दिने की इसमें कोशिश भी की गई है, बहुत-बहुत शुक्रे आमितेश इस समान जानकारी के के सार में देश सम्मान जो फाइल है उस पर उन्होंने हस्ताक्षर किया और एक तरीके से श्री गणेश यो ऐस तीसरे टर्म की कर दी गई है